तो चलिए फ्रेंड कैसे हैं आप लोग स्वागत करते हैं आप लोगे फिर से एड टिक्निकल यूटूब चैनल में अज फिर से एक न्यू टिप्स एंट ट्रिक का वीडियो लेकर आप लोगे वीच आज का वीडियो बहुत ही इंपोर्टेंट है आप लोगों के लिए क्यों आज से पहले आपने बहुत सरा ऐसा वीडियो देखा होगा यूटूब पर जिसमें इसा ट्रिक बतला जाता है लेकिन वह काम नहीं करता है और बहुत सरा ऐसा ट्रिक बतला दिया जाता है जो आप फोलोग नहीं कर सकते हैं तो आज हम सिर्फ दो ट्रिक बतलाएंगे जिहा आज जो दो important setting बतलाने वाले हैं तो पहला setting आप तीन तरीका से कर सकते हैं कोई भी तरीका आपके smartphone में work कर सकता है या तो तीनों तरीका work कर सकता है तो पहले setting के लिए आपको आना होगा अपने setting में setting में आने के बाद dual card and mobile network का जो option होगा उसमें जाना है अगर आपके smartphone में इस सारा वह आप आजाएगा जो भी आपके smartphone में install होगा देख सकते हैं यहां सारा आप आजाएगा जो भी आपके smartphone में install है सारा आगया and यहां से आप जो भी आप यूज करते हैं सिर्फ उसको आप चालू रखना है बाकि बाद सभी apps को इस तरह कासे बंद कर दीजिए ऐसा करन इसको आप चलाना सिर्फ उसको ही चालू रखेगा तो इस तरीका से आप सिर्फ वही आप यूज करेगा, इंटरनेट करेगा इंटरनेट को तो इस तरीका से जो पहला तरीका है आप कर सकते है अपने smartphone में and दूसरा तरका के लिए आपको जाना होगा आपने smartphone का application में जिसक इसके बाद data monitor वाला जो option है उसमें जाना होगा देख सकते हैं इस तरह से data monitor का option है इसमें जाना है और इसके बाद स्क्रॉल करके निचे आएगा तो यहां network management का जो option है उसमें जाना होगा और यहां से आप बंद कर दीजिएगा फिर से चले loading ले रहा है दिखलाते हैं क्या इसमें क्या आगे process है इस तरीका से आप यहां से बंद कर दीजिए कुछ इस तरीका से डेड टीक लग जागा तो यहां बंद हो गया इसका permission connection नेट का connection भी बंद हो गया और वाइफाई का connection बंद हो गया तो इस तरीका से आप बंद कर दीजिएगा सारा आपको और जिसको आपको यूज करना सिर्फ उसमुक को आप चालू रखेगा वे था दूसरा तरीका और तीसरा तरीका के लिए आपको जाना होगा अपने प्र रखेगा से 4.1 रेटिंग है एंड देख सकते हैं 5,000 के इसका डाउनलोडर है तो इस तरीका से यहां से आप डाउनलोड करके बरे असानी से इस एप से भी बंद कर सकते हैं सिर्फ एक एमबी का यह आप है यहां से आप इसको डाउनलोड कर लिजिएगा एंड इसे भी अपना data का permission अब बात करते हैं जो अंतीम जो setting है एक नमर का setting हो गया आप बात करते हैं अंतीम नमर के setting के लिए आपको जाना होगा अपने WhatsApp में आप यौदा सब्सक्रस्राइब का नोब होगा और इसके बात आपको जाना है 3.p किलिक करना है कि इसका गाना है setting में setting में जाने के बाद जाना है storage and data वाला जो option है देख सकते हैं चौते नमर वो जो है storage and data का जो option है उसमें जाना है और इसके बाद आपको नीचे एक option मिल जाएगा when using mobile data जी हाँ इस तरीका से देखिए when using mobile data यहाँ जख सकते हैं यहां इस पर टैप करना है इसके बाद यहां से आप आपको अगर वीडियो एडियो डोकमेंट सभी पर सेलेक्ट होगा तो आप सिर्फ फोंटों पर लगा सकते हैं अधरवाइज इसको भी आप बंद कर सकते हैं कुछ इस तरीका से एंड ओके पर किलिक कर दीजेगा इस तरी नहीं होगा जब तक आप नहीं चाहिएगा जब तक आप डान्लोड नहीं होगा तो इस तरीका से आप बहुत सरा अपना एंवी बचा सकते हैं तो यह था आज का दो इंपोर्टेंट सेटिंग आपके डटा को सुरक्षित रखने के लिए बचाने के लिए तो अगर वीडि प्लिज प्लिज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए क्योंकि आज ऐसा वीडियो आपको हमेशा इस चैनल पर मिलता रहेगा तो चलिए आज इतना ही जैहिन